Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, एक यूजर भाई ने एक भाई ने कमेंट किया था कि अभी मार्केट में ग्रोथ कैसा है, मुझे अभी दो लाख रुपए का LUMPSUM करना है, क्या यह सही सा, यही टाइम सही है कि इन्वेस्टमेंट करने के लिए? यानी कि इस समय क्या है, मार्केट जो निफ्टी फिफ्टी की बात कर लीजिए या निफ्टी की बात कर लीजिए, सेंसेक्स की बात कर लीजिए, तो वो क्या है, हाई चल रहा है इस समय पे, यानी कि हाई चल रहा है, तो इस समय पे LUMPSUM करना ठीक रहे, रहेगा कि नहीं रहेगा, इसकी बात करेंगे, यानी कि एसआईपी या LUMPSUM कब करना सही रहेगा। और दूसरी बात करेंगे कि बहुत सारे लोग क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि profit booking करने का टाइम ये चल रहा है कि नहीं चल रहा है, यानी कि profit booking हमें करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों इन सारी चीज़ों पे, मुद्दों पे हम बात करें उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। तो देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं profit booking की। profit booking, profit booking कर लें, यानी कि बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि profit booking कर लें तो कैसा रहेगा इस समय। मान लीजिए आप, मान लीजिए अगर आप एक साल से, दो साल से, चार साल से, पाँच साल से या दस साल से आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, ठीक है, इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, यानी कि दस साल से कर रहे हो तो, तो चलो ठीक है कि आप सोच सकते हो कि हाँ, चलो थोड़ी सी profit booking कर लें। लेकिन अगर आपका लक्ष्य बड़ा कैपिटल है, आपका लक्ष्य है बिग कैपिटल, आपको बड़ी कैपिटल बनानी है, या फिर आपका लक्ष्य है कि आपको अभी फिलहाल पैसे की आवश्यकता नहीं है, पैसे से पैसा बनेगा ना, तो आप profit booking मत कीजिए। जब आप एक साल दो साल से प्रॉफिट, देखिए एक सीधी सिंपल एक एग्जांपल लेके बता देता हूं आपको कि मान लीजिए आपने सौ रुपये इन्वेस्टमेंट किए, ठीक है, और आपको उस पर पचास रुपये का प्रॉफिट मिल गया, पचास रुपये का प्रॉफिट मिल गया और आपने ये प्रॉफिट निकाल लिया। मान लीजिए ये क्या कर लिया आपने, पैसा निकाल लिया, विड्रॉ कर लिया आपने, विड्रॉ कर लिया पैसा पचास रुपये, यानी कि आपके अकाउंट में फिर से कितना रुपया बचा, सौ रुपये बचा ना। फिर आपको फिर से सौ रुपये पे आपको फिर से आपको मेहनत करनी पड़ेगी, यानी कि आपके जो आपको पावर ऑफ कंपाउंडिंग जो हम कहते हैं, पावर ऑफ कंपाउंडिंग पीओसी जिसको हम कहते हैं पावर ऑफ कंपाउंडिंग, जिसका फायदा हमें मिलता है, यानी कि ब्याज के ऊपर ब्याज, यदि आप जो प्रॉफिट है उसको ही निकाल लोगे तो फिर ब्याज के ऊपर ब्याज तो मिली नहीं ना आपको। क्योंकि देखो जब mutual fund के अंदर पैसा लगाते हैं या इंडेक्स फंड के अंदर पैसा लगाते हैं तो जो पावर ऑफ कंपाउंडिंग होती है ना, यानी कि ब्याज के ऊपर ब्याज मिलती है, उसी से तो हमारी रियल इनकम होती है। तो आप जब प्रॉफिट निकाल लोगे, profit booking कर लोगे, तो फिर आप कैसे आप फिर आप अच्छी कैपिटल बना पाओगे, ठीक है ना। यानी सीधी सी बात ये हो गई कि आप ना प्रॉफिट प्रॉफिट निकालते जा रहे हो और आपका जो प्रिंसिपल अमाउंट है ना वो बस जमा है, आपका डिपॉजिट है, तो आपको फिर से शुरू से वर्क करना पड़ेगा। यानी कि सौ रुपये आपने सौ रुपये आपने इन्वेस्ट किए थे, पचास रुपये आपने निकाल लिए, फिर से सौ रुपये, यानी कि फिर से वही जीरो से कहानी शुरू चल कहानी चलेगी। तो आपको profit booking मैं तो ये कहूँगा नहीं करिए। अगर आपका टारगेट लॉन्ग टर्म के लिए है और बड़ी कैपिटल आपको बनानी है तो profit booking मत कीजिए। हाँ, profit booking आप उस केस में कर सकते हो कि मान लीजिए आपको पैसा, थोड़ा सा पैसा निकाल करके आपको किसी दूसरी जगह पे इन्वेस्टमेंट करना है। सपोज that अब आपका mutual fund में इन्वेस्टमेंट है पैसा मान लीजिए, और आपको अच्छे रिटर्न मिल गए, profit booking हो रही है, तो profit booking मान लीजिए करके आपको किसी दूसरी जगह पे इन्वेस्टमेंट करना है जहाँ पे आपको अच्छे रिटर्न मिल रहे हैं, तो आप ऐसा थोड़ा बहुत कर सकते हो। लेकिन आपको हंड्रेड परसेंट profit booking मेरे ख्याल से नहीं करनी चाहिए अगर आपने mutual fund के अंदर इन्वेस्टमेंट पैसा किया है तो, अगर बड़ी कैपिटल चाहते हैं तो, ठीक है।
और या फिर आपका टारगेट ही यही है शॉर्ट शॉर्ट टर्म टारगेट कि नहीं पाँच साल हो गए दस साल हो गए और मेरे को तो इतना ही पैसा चाहिए, क्योंकि क्या होता है मार्केट टॉप है ना, तो इस वक्त टॉप में आपको प्रॉफिट मिल जाएगा, तो आप मार्केट से निकल सकते हो। लेकिन आपका टारगेट बिग कैपिटल है तो फिर आप बने रहिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब हम बात कर लेते हैं एसआईपी और LUMPSUM की, जैसा कि एक भाई ने क्वेश्चन पूछा उसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले आपको बात बता दूं मैं कि आप एसआईपी कीजिए या LUMPSUM कीजिए, एसआईपी एक ऐसी चीज़ होती है, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है कि आपका मार्केट चाहे ऊपर नीचे हो चाहे ऊपर हो, कहीं पे भी मार्क आपका मार्केट हो, आपका मार्केट कहीं पे भी हो, आप एसआईपी कर दीजिए, आपको उसका बेनिफिट जरूर मिलेगा। देखिए होता क्या है कि मान लीजिए अगर आप पाँच साल की बात करें, पिछले पाँच साल में आप देखेंगे कि आपके पिछले पाँच साल के अंदर आपका मार्केट जो कोरोना काल था उस समय पे मार्केट नीचे चला गया था, तो उसको आप छोड़ दीजिए, उसको इग्नोर कर दीजिए। उसके बाद में आपने एसआईपी यहाँ पे ले ली, फिर यहाँ पे ले ली, फिर आपने एसआईपी, यानी हर महीने एसआईपी जाती है ना, तो यहाँ पे आपने यहाँ पे मंथली, क्वार्टरली या फिर जो भी आपकी है ना ईयरली, तो आपने एसआईपी ले ली है। तो देखिए हर जगह पे जहाँ पे आप हर महीने आप बाई करेंगे तो आपको एसआईपी का क्या मिल जाता है, एवरेज मिल जाता है। यानी कि एसआईपी आप कभी भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मार्केट यहाँ पर टॉप पर चल रहा है ना, तो आप यहाँ से एसआईपी यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये तो आपकी एसआईपी होगी कि एसआईपी आप कभी भी कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। अब बात आती है LUMPSUM की, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इन भाई ने क्वेश्चन पूछा था, इसके अलावा दो तीन और भी यूजर थे, व्यूअर्स थे, उन्होंने भी क्वेश्चन पूछा था। तो देखिए एसआईपी LUMPSUM करने का क्या मतलब होता है, LUMPSUM का मतलब ये होता है कि आप एक साथ पैसा लगाना चाहते हैं। अब देखिए मार्केट आपका ऑलवेज टॉप पे चल रहा है, हमेशा ऑल टाइम हाई चल रहा है, मार्केट आपका टॉप पे चल रहा है। तो हम ऑल टाइम का मार्केट देखें तो आप देखिए इसके अंदर क्या पाएंगे कि आप इसके अंदर ये चीज़ देख रहे हैं कि आप मार्केट आपका यहाँ पे था, उसके बाद मार्केट आपका देखिए धीरे धीरे ऊपर बढ़ा, फिर आपका देखो नीचे आया, यानी कि फिर नीचे आया, फिर नीचे आ गया यहाँ पर, फिर ऊपर बढ़ा बढ़ा बढ़ा, फिर नीचे, यानी कि आप ये चीज़ देखेंगे ना कि मार्केट आपका बढ़ रहा है, फिर नीचे आ रहा है, बढ़ रहा है, नीचे आ रहा है, बढ़ रहा है, नीचे आ रहा है, बढ़ रहा है, नीचे आ रहा है, यानी कि ये इस तरह से पैटर्न बनता है ज़्यादातर। आप देखेंगे तो मार्केट जब आप टॉप पे गया है तो नीचे भी आएगा। तो ऐसे ही आपका यहाँ पे मार्केट अगर टॉप पे चल रहा है तो यहाँ पे संभावना क्या है, ये थोड़ा सा नीचे भी आएगा, नीचे भी आएगा, करेक्शन के लिए आएगा, नीचे आकर के फिर से ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, फिर ऊपर जाएगा, यानी कि ऐसी स्थिति जरूर आएगी। और ये स्थिति एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में, पाँच महीने में आएगी आएगी। तो अब बात आई आती है कि मान लीजिए अगर आपने LUMPSUM पैसा यहाँ डाल दिया, इस जगह पर डाल दिया, तो आपका मार्केट यहाँ पे नीचे आ गया, जबकि हमें इन्वेस्टमेंट यहाँ पे करना चाहिए था। लेकिन मार्केट कब ऊपर जाएगा कब नीचे जाएगा ये किसी को नहीं पता है। अगर किसी को पता होता है ना तो वो अरबपति बन जाता, और बहुत से लोग बनते भी, जो, जो सटीक आइडिया लगा लेते हैं वो बनते भी हैं, ऐसी बात नहीं है नहीं बनते हैं, बनते भी हैं। तो देखिए अब ये मार्केट ऊपर है टॉप पे, मान लीजिए अभी हो सकता है कि और भी टॉप पे चला जाए तब नीचे आए, ये कंडीशन हो सकती है। तो मान लीजिए अब क्या करना है कि अब पैसा भी लगाना है LUMPSUM में, बहुत से लोगों के पास पैसा मान लीजिए कहीं से कहीं से एक्स्ट्रा पैसा आ गया है, या किसी को उधार दिए थे हमने, डेबिट किया दिया, किसी को उधार दिया था, वहाँ से पैसा मान लीजिए आ गया है, तो हमें इन्वेस्टमेंट भी करना है, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट करना है तो क्या है, मान लीजिए एक एग्जांपल ले लेते हैं कि मान लीजिए आपके पास क्या है वन लाख रुपीज़ इस समय पे है।
आपके पास कितने 1 लाख रुपीज़ आपके पास इन्वेस्टमेंट के लिए हैं, आप LUMPSUM करना चाहते हैं, लेकिन इसका सारा पैसा आप अभी मत लगाइए। मैं ये कहूँगा आप ऐसा अभी सारा पैसा अभी मत लगाइए। क्यों ये ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ कि मान लीजिए मार्केट अभी टॉप पे चल रहा है, हो सकता है मार्केट अभी और आपका टॉप पे जाएगा और ऊपर जाएगा और फिर हो सकता है नीचे भी आएगा। तो अगर आप सारा पैसा अभी अभी लगा देंगे, सारा का सारा पैसा अभी के अभी लगा देंगे, तो जब मार्केट नीचे आएगा उस समय पे भी तो आपको बाई करना चाहिए कुछ ना कुछ, ठीक है, कुछ ना कुछ तो बाई करना चाहिए। तो आप ऐसा कर सकते हो मेरे अकॉर्डिंग कि आप इसका 50% पैसा अभी लगा सकते हो, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन का आंसर आप पूछेंगे, सब सबकी अलग अलग राय होगी, ऐसा नहीं है कि फिक्स राय हर किसी की एक जैसी राय हो, हर किसी की राय अलग अलग होगी, हर किसी भी एक्सपर्ट से पूछेंगे उसकी राय भी अलग होगी। लेकिन मेरा मानना ऐसा है कि आपका जो मार्केट टॉप पे चल रहा है तो इसका 50% यानी कि पचास हज़ार रुपये आप अभी लगा दीजिए और वेट कीजिए कि मार्केट थोड़ा सा नीचे आएगा, और जब मार्केट नीचे आए तब बाकी के पचास हज़ार और लगा दीजिए। तो ये तो एक बात हो गई। अब दूसरी बात पे और बात कर लेते हैं क्या कि मान लीजिए आपका मार्केट टॉप पर है और आपने एक लाख का एक लाख पूरा अभी के अभी लगा दिया। मैं ये भी मानता हूं कि हमारा जो मार्केट है ना, जो हमारा जो देश है, इंडिया है, ये डेवलप्ड कंट्री होगा, कभी ना कभी तो होगा। डेवलपिंग कंट्री है, डेवलप्ड कंट्री भी होगा। यानी कि आप देख सकते हैं कि आप यहाँ से जब 2000 की बात कर लेते हैं तो तब से लेके अब तक देखिए जो आपका निफ्टी है वो कितना ऊपर आया है, ठीक है। तो इसी तरीके से अगले 10 साल, 15 साल, 20 साल के अंदर मार्केट कहाँ पे जाएगा, ये और ऊपर जाएगा, राइट। आप ये भी बात मानते हैं। तो यानी कि आपका ये मार्केट तो बढ़ना है, इंडिया की ग्रोथ तो पक्की है। जब इंडिया की ग्रोथ होगी तो आप देख सकते हैं कि निफ्टी भी ऊपर जाएगा। और जब आप पैसे को यहाँ पे लगा देंगे, आप 1 लाख के 1 लाख यहाँ पे लगा दीजिए, तब भी कोई नुकसान नहीं है आपको, क्योंकि आगे आने वाले टाइम में दस पाँच साल, पाँच साल में, दस साल में, बीस साल में ये मार्केट और ऊपर जाना है, 100% जाएगा, ठीक है, समय के साथ में। तो आप 1 लाख भी लग-, पूरा लगा देंगे तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन थोड़ा सा क्या है, हमें और अच्छे बेनिफिट चाहिए, हमें अपनी इन्वेस्टमेंट को और बेहतर बनाना है। तो हम क्या कर सकते हैं कि हमें और बेहतर बनाना है इन्वेस्टमेंट को, तो आप पचास हज़ार रुपये आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर दीजिए और जैसे ही फिर से करेक्शन के लिए नीचे आए 50 आप वहाँ पे डाल दीजिए। तो इससे होगा क्या कि आपको यहाँ पे आपका इन्वेस्टमेंट हो गया और नीचे थोड़ा सा डिप का इन्वेस्टमेंट हो गया। इससे क्या होगा कि आपके आने वाले समय में आपको थोड़ा सा प्रॉफिट और मिल जाएगा, ठीक है। अब लेकिन यदि आप आपने अभी पैसा लगा दिया, चाहे दस हज़ार लगा दीजिए, बीस हज़ार लगा दीजिए, पचास हज़ार लगा दीजिए आपने, और कुछ आने वाले समय में दो तीन महीने के अंदर अगर ये मार्केट नीचे आ जाए तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जब भी कभी आप पैसे को डालते हैं तो कम से कम पाँच दस साल के लिए डालिए। वैसे तो हर किसी का गोल अलग-अलग होता है, आप पाँच दस के लिए साल के लिए डालते हैं, अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो आपको कोई रिस्क टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। इतना तो मुझे विश्वास है और आपको भी शायद विश्वास होगा या फिर हो जाएगा धीमे धीमे, क्योंकि देश हमारा जिस तरीके से दौड़ रहा है, जिस तरीके से रफ्तार से तरक्की कर रहा है, आने वाले समय में ये निफ्टी का जो भाव है, निफ्टी का जो शेयर प्राइस, ये मतलब निफ्टी का जो मार्केट है वो काफ़ी ऊपर जाएगा और आपको इस तरीके से आपको बेनिफिट मिल जाएगा। तो अब मैं समझता हूँ कि आपको जो आपका क्वेश्चन था उसका आंसर आपको मिल चुका है कि LUMPSUM कितना करना है और कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। और एसआईपी तो एवरग्रीन होती है, आप कभी भी कर सकते हैं इन्वेस्टमेंट करने के लिए। तो इससे बस आप एक चीज़ ध्यान रखिए कि हम लोग जितना जल्दी चीज़ों को सीखते हैं उसको अप्लाई जितना जल्दी कर देते हैं तो हमें बेनिफिट मिल जाता है। यानी कि आपको समझ में आ गया कि क्या करना है तो आप तुरंत के तुरंत आप एक्शन ले सकते हैं और इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो गाइज आपको अगर आप भी इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ग्रो ऐप का लिंक मिल जाएगा, आपको जीरोधा का लिंक मिल जाएगा, एंजल वन का लिंक मिल जाएगा। आप वहाँ से ऐप को डाउनलोड कीजिए और अपना अकाउंट ओपन करवाने के बाद में इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर दीजिए। तो मुझे लगता है, मुझे उम्मीद है कि आप भी आ, पैसे को इन्वेस्टमेंट करेंगे और अपनी कैपिटल को काम पे लगाएंगे और आपके भविष्य में आपके लिए कैपिटल काफ़ी अच्छी इकट्ठी हो जाएगी, कलेक्ट बन जाएगी। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care. जय हिंद, जय भारत।